हेलो फ्रेंग्स वेलकम तो नॉलेज हाउस अगर आप किसी भी कॉंपरेटिव एग्जामेशन की तैयारी कर रहे हैं तो कर सकते हैं आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारी वेबसाइट को और जॉइन कर सकते हैं हमारे फ्री टेलीग्राम गुरूप को जिसकी लिंक दी रही है डिस्क्रिप्शन पर गाईज सब्सक्राइब दोस्तों आपका नोलिज हाँस में चलिए शुरू करते हैं एक अनदर इंपरेंट जज्जमेंट यानि कि रिजर्वेशन इन प्रोमोशन फॉर इस केस का जो नाम है एक्शल में वो है जर्नेल सिंगन अदर्स वर्सिज लश्मी नरैन गुपता अदर्स इसको सुप्रीम कोट ने डिसेंटली डिसाइड किया है Constitutional Bench ने और चलिए हम डिसकस करते हैं कि कोट ने कोन कोन से Constitutional Provisions को इसमें डिसकस किया है और क्या क्या जजिज ने कहा है है देखे दोस्तों सबसे पहले तो इसके नमें जो है फाइव जर्ज बेंच बैठी थी जस्टिस दीपक मिश्रा जस्टिस कुरियन जोसेफ जस्टिस रोहिंटन नरीमन जस्टिस अब जो सामने कोशन था कोट के वो था कि नागराज डिसीजन यानि कि देखे पहले एक डिसीजन आचुगा सुप्रीम कोट का एम नागराज वर्सिस यूनियन ऑफ इंडिया में जिसमें कोट ने ये कहा था कि प्रमोशन SCST का थूर्वेशन यानि कि प्रमोशन के अंदर रिजर्वेशन SCST का वो पारलिमेंट के उपर है अगर वो लोग पास करना चाहे तो कर सकती है और इसको डिसाइड करने के लिए कि बहु किस को मिलना चाहिए प्रमोशन के अंदर वो एक डाटा क्लेक्शन से बता लगेगा तो दो चीजें आपको समझ में आने चाहिए सबसे पहला ये कि पारलिमेंट के उपर है कि कि किस को मिलना चाहिए डिजर्वेशन प्रमोशन के लिए और दूसरा उसके लिए डाटा क्लेक्ट किया जाएगा अब इसको जो है कि आपको बता था ऎम नाग राज जो 2006 में आया था उसको challenge किया गया था उसके बाद इसको ये question मलब actual main question जो ये था कि क्या इस वाली judgment को एक higher bench को देना चाहिए कि नी क्योंकि देखें जो पहले judgment आई थी वो 5 judges की थी M नागराज में अब इसको अगर overall करना है तो 7 judge की bench बिठानी पड़ेगी अब इसको decide करने के लिए कि 5 से 7 bench पर जाना चाहिए कि नी उसके लिए अलग से एक 5 judge bench बनाए गई थी जो मैंने आपको से पिछले discuss किया ये लोग 5 अलब इन 5 को decide करना था कि M नागराज को आगे further review के लिए बेज़ा जाए कि नहीं तो अब जो 2006 की judgment थी उसको थोड़ा और detail में देखते हैं मैंने आपको और ली बता दिए था आप थोड़ा return form में है तो और बैटर आपको समझ में आएगा कि SCST को matter of promotion reservation mandatory नहीं है बट state अगर चाहे तो दे सकता है उसके बाद article 335 का ध्यान रखा जाएकर reservation देते करता है यानि कि article 335 जो है अलाव करता है reservation provided administrative efficiency बनी रहे है अगर reservation के वज़े से administrative efficiency खराब हो जाएगी तो constitution मना करता है कि आप reservation नहीं दे सकते हैं दूसरा कोट ने बोला कि जो यह description है state की कि वह reservation दे या नहीं उसके लिए quantifiable data collect करना जरूरी है जैसा कि मैं भी आपसे discuss करा था article 335 के बारे में तो यह कहता है कि जो claims है SC और ST के कि उनको reservation मिलना चाहिए या फिर वो ST है वो इस चीज़ के साथ consistent होना चाहिए कि maintenance of efficiency of administration यानि कि efficiency of administration under article 335 प्रिजर्व की गई constitution make sure करता है कि reservation जो है काम काज को खराब नहीं करेगा उसके बाद अब judgment पर आते हैं तो जस्टिस नरीमन ने जो है clarify कि कि जो एक quantifiable data यानि कि data collect करना SC ST के लिए वो बिल्कुल गलत है उनका कहना है कि वही constitution के अंदर SC और ST को एक special दरजा मिला हुए एक अलग status मिला हुए वो presumably backward हैं यानि कि यह आप पहले से ही मान सकते हैं कि वो लोग यानि कि जो लोग SC और ST से बिलोंग करते हैं वो लोग पहले से ही backward हैं उनके लिए data collect करके यह show करना कि हम लोग backward हैं यह गलत होगा तो इस चीज के respect में नागराज को जो है reverse किया गया है इस particular part के लिए ही लेकिन दूसरा part जैसे कि आर्टिकल 335 यानि कि वही efficiency बनी रही है चाहिए अगर आप reservation दे रहे हैं तो यह बिल्कुल अभी तक upheld किया गया है इस case में और सबसे important बात जो upheld की गई है वो यह कि promotion के माम में पार्लियमेंट ही decide करेगी यानि कि it is the discretion of the parliament उनकी मर्जी है और यह mandatory नहीं है उनके उपर कि वह reservation दे या ना दे आगे बढ़ते हैं इसमें state का क्या कहना था यानि कि present government का क्या stand था court में थोड़ा उस पर देखते हैं तेके जो हमारे attorney general के के venue को पाल उन्होंने यह बोला था कि M नागराज की judgment है वो एक larger bench यानि कि seven judge bench या फिन nine judge bench कि द्वारा consider किया जाना चाहिए क्यों क्यों कि जो creamy layer का concept है और presumption of backwardness है वो उनके उपर apply नहीं होता है यानि कि presumption of backwardness तो उनके उपर हमेशा रहेगी इसको upheld भी किया है recent judgment ने दूसरा जो creamy layer का concept जो OBC पर लगता है देखिए तीन तरह के groups हैं हमारे इंडिया में जिनको reservation मिलता है SCST और OBC जो OBC है उनको सबसे पहले प्रूव करना पड़ता है कि वो backward का से बिलोग करते हैं आप ने देखा होगा कई सारे धर्णे वगरा होते रहते हैं जिसमें लोग OBC का दरजा मांगते रहते हैं क्योंकि उससे reservation मिलता है तो उसके लिए आपको backwardness प्रूव करना पड़ जाता है उसके बाद OBC को दो तरहिके से बाटा जाता है creamy layer में और non creamy layer में कि रिजर्वेशन सिफ नॉन क्रीमी लेर को मिलता है क्रीमी लेर एक वो पर्टिकुलर ग्रूप अग्रोप इस OBC में जिनको रिजर्वेशन की जरोत नहीं है जिनकी इंकम एक पर्टिकुलर लिमिट से उपर है जो जिन्दकी में या फिर अपने स्टेटस में इतने आगे अपर नहीं लगना चाहिए तो दिस वाज टोटल समरी ओफ वड़ स्टेट से अब एक रेस्पेक्ट में तुम जानते हैं कि सुप्रीम कोट ने क्या का है यानि कि अब देखें जो मैं आपको बताता है कि जो एसी एस्टीज हैं उनको रिजर्वेशन है कोंसिटूशन में तो वो मिलता है आर्टिकल 341 और अर्टिकल 342 से आर्टिकल 341 में शड्यूल कास्ट को डिफाइन किया हुआ है जो प्रेजिडेंट डिसाइड करता है अफ्टर कंसल्टेशन विद गवर्णर की कि किन कास्ट रेस और ट्राइब्स को शड्यूल कास्ट का दरज़ा मिलना चाहिए उसके बाद पर्लेमेंट के पास पावर है कि वो इंक्लूड भी कर सकती है और एक्स्क्लूड भी कर सकती है शड्यूल कास्ट में से किसी भी कास्ट रेस और ट्राइब को उसी तरीके से आर्टिकल 342 है जो शड्यूल ट्राइब्स के लिए है जिसके अंदर प्रेजिडेंट अफ्टर कंसल्टेशन विद गवर्णर करता है कोन शेट्यूल ट्राइब के लिए पार्लेमेंट के पास फावर है कि वह इंख्लूड भी कर सकता है एक्सक्लूड भी कर सकता है एससी सदूल ट्राइब में से अब फर्धर एक्स्पर detak result का है को़ट ने बोला है कि जिसका जितना हग है उसे उतना ही मिलना चाहिए आप से बिलोंग करते हैं आप बैकवर्ड प्रिजूम किया जाएगा लेकिन अगर आपका स्टीटस देखके आपकी इंकम आपकी सोशल स्टेंडिंग देखके ऐसा लगता है कि आपको रिजर्वेशन जरूत नहीं है तो या क्रीमी लेर का कंसेप्ट स्टी पर लगेगा आप डाटा क्लेक्ट कीजिए और फिस्टेट की डिस्क्रिशन है तो कोट ने अब जो प्रेज़ेंट जज्जमेंट आई है उसने यह तो बोल दिया कि प्रेजिडेंट की पावर है अपने आप देने की फिर कोट ने एमना अगरा आपको लग रहा है कि मैं बाद बाद चीजे बार बार एक्स्पेंट कर रहा हूं बट यह चीज़ थोड़ा टेक्निकल है और हर स्टुडेंट को चीज़े समझ में नहीं आती है तो इसलिए बार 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 बोलना जरूरी हो जाता है उसके बाद दोस्तों आर्टिक रिजर्वेशन तो यह जो पावर है इसके साथ इंटरफेर नहीं करा है कोट ने यह कोट ने बोला है यह देखिए अब क्या बोला है आगे फॉर्दर उसको देख लेते हैं जो आर्टिकल 14 और 16 जो मैंने आपको बोला राइट टो इक्वालिटी देता है उसको हार्मोनियस ली यानि कि उसके साथ रीड करना है आर्टिकल 341-342 के साथ 341-342 मैंने आपको बता है SCST तो SCST का दरजा मिलना राइट टो इक्वालिटी के साथ आएगा हर किसी को नहीं मिलेगा SCST का दरजा जो क्रीमी लेर में हैं जो स्टोशल स्टेटस में आगे हैं उनको जो है अब SCST का जो रिजर्वेशन का फायदा है वो नहीं मिलेगा उसके बाद एक एप्रूवल दिया है एप्लिकेशनल क्रीमी लेर कंसेप्ट उसके बाद बैंच ने नागराज के इस opinion को की data collect करना है for showing backwardness उसको reject कर दिया और बोला है further क्या बोला है कि जो nine judge bench का decision था इंद्रा सहनी वर्सिज उनिव इंडिया दोस्ते 1991 का judgment है इसके अंदर सबसे पहली बार जो है reservation को challenge किया गया था और court नहीं बोला था कि reservation इन jobs में या फिर promotion में valid है तो इंद्रा सहनी उसको overrule कर दिया गया था फिर एमनागराज का case आया 2006 में जिसने उसको दुबारा फैल किया और अब यह दुबारा जोसफ श्रैन का case आया है जो सबसे आखरी इसमें दुबारा फैल किया गया कि promotion में reservation आपको मिलेगा उसके बाद दोस्तों आर्टिकल 46 का सहरा लिया है कोड ने इस चीज़ को determine करते हुए कि क्यों SCST जो है वो OBC से अलग है और उनको data collect करके show करने जोटनी है कि हम लोग जो है वो backward है क्यों देखें आर्टिकल 46 क्या कहता है आर्टिकल 46 यह कहता है State shall promote with special care the educational and economic interest of weaker section of the people and in particular of scheduled caste and scheduled tribes and shall protect them from injustice and all forms of exploitation यानि की DPSP ये Directive Principle of State Policy या आर्टिकल 46 इसने ये चीज़ तो बोली कि special care करना है educational and economic interest में किसका weaker section of people फिर क्या कहता है specially and in particular यानि की SCST बाकी सारे weaker section से अलग है उनके उपर special focus देना है और यह दुबारा क्या emphasize करता है कि SCST are not same as OBCs और इनके लिए ओ ज्यादा special provision की जुरुत है तो सिंस्ट ऑब्जेक्ट ऑफ आर्टिकल 16 4 A और 16 4 B जो मैं आपको बता रहा है जिससे पार्लेमेंट को power मिलती है किसकी reservation देने की promotions में वो 9 Judge Bench इं इंद्रा साहनी को overrule करने के लिए लाए गए थे क्यों क्योंकि इंद्रा साहनी ने बोला था कि reservation इं प्रमोशन नहीं होगा लेकिन आर्टिकल 16 4 A और आर्टिकल 16 4 B से उसको overrule किया गया फिर एवनाराज judgment ने इसको फैल किया था फिर उन्होंने क कुछ और दो particular conditions लगाई थी जैसा कि उन्होंने quantifiable data बोला था दूसरा creamy layer का concept बोला था इन दोनों में इसे एक creamy layer को तो accept किया है court ने इस बार लेकिन quantifiable data को नहीं किया है दोस्तो इसी के साथ आज की मारी वीडियो खतम होती है प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब किजिए हमारे टेलेग्राम गुरूप को जोइन किजिए हमारे ब्लोग को continuously फोलो करते रहे हैं आपका कोई भी कुशन है तो आपको कमेंट सेक्शन में ड्रोब कीजिए हम उसक प्रांस जरू देंगे दोस्तो थैंक्यों पोसिंग डिस एडियों